नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो दोस्तों आज से हम शुरू करने जा रहे हैं REET अध्यापक भर्ती परीक्षा, जो कि अब पात्रता परीक्षा का रूप ले चुकी है। यानी पहले हमें इस पात्रता परीक्षा को पास करना है और फिर उसके बाद में मुख्य परीक्षा को देना है। तो जिस प्रकार से दोस्तों हमने REET SST का सिलेबस पहले पूरा किया था, 178 वीडियो के अंदर हमने उसको अच्छे से टॉपिक वाइज किया था, उसी प्रकार से अब सिलेबस को आप ही की डिमांड पर दोबारा शुरू करने जा रहे हैं और बिल्कुल उसी तरह से टॉपिक टू टॉपिक अपने डिस्कशन करने वाले हैं, यूनिट वाइज हर बिंदु को डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है सिन्धु घाटी सभ्यता, जो हमारा पहला टॉपिक है। यहाँ आप सिलेबस को देखें तो हमारा पहला जो यूनिट है वो भारतीय सभ्यता, संस्कृति और समाज की है और इसका पहला जो टॉपिक है वो हमारा सिन्धु घाटी सभ्यता है, इसको अपने पढ़ेंगे। और बिल्कुल दोस्तों एक एक टॉपिक क्रमानुसार हम सारे सिलेबस के करेंगे और बड़े अच्छे से हम पूरे सिलेबस को करने वाले हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये क्लासेज आपके लिए लाभप्रद रहेंगी, इसका पूरा लाभ उठाएं। ध्यान आपका स्क्रीन पे रहना चाहिए, बाकी समझाना बिल्कुल मेरा काम है। जैसे आपको पहले पीडीएफ प्रोवाइड करवाई गई थी वैसे ही आगे भी करवाई जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों सिलेबस में थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, अब जो हुआ है यही हमारे सामने है, इसी को अपने एक एक करेंगे तो एक एक टॉपिक करके शुरू करेंगे तो आराम से सारा हो जाएगा, अलग से कुछ आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों चलिए ज़्यादा बातें न करते हुए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को, जो है हमारा सिन्धु घाटी सभ्यता। ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि भारत का जो इतिहास है, <clears throat> तो दोस्तों जब हम भारत के इतिहास को पढ़ते हैं तो वो प्रारंभ ही किससे होता है? सिन्धु घाटी सभ्यता से ही होता है। सबसे पहले हम इसी को पढ़ते हैं, उसके बाद में दोस्तों अपने वैदिक सभ्यता को पढ़ते हैं और उत्तर वैदिक काल को पढ़ते हैं, फिर मौर्य, गुप्त और ये आगे के काल हमारे चल पड़ते हैं दोस्तों। तो सिन्धु घाटी सभ्यता से ही आरंभ होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं। तो सिंधु सभ्यता को और क्या कहा जाता है दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है, ये अपने आगे देखेंगे। ये जो सभ्यता है वो लगभग 2500 ईस्वी पूर्व दक्षिणी एशिया के पश्चिमी भाग में फैली हुई थी, जो वर्तमान में पाकिस्तान और पश्चिमी भारत के नाम से जानी जाती है दोस्तों। तो दोस्तों सीधा सा मैं ये कहूँ कि <clears throat> सिन्धु घाटी सभ्यता एक वेल सेटल्ड हमारी पहली सभ्यता थी और कभी आपके दिमाग में इस तरह का फीचर नहीं आना चाहिए, इस तरह की तस्वीर नहीं आनी चाहिए कि सिन्धु घाटी सभ्यता है तो वो बहुत आदिवासियों की तरह गुफाओं में रहते होंगे, उनके पास में कुछ भी नहीं होगा। आज की तरह के टाउन प्लान उस समय हुआ करते थे दोस्तों, और बहुत ही शानदार उनकी व्यवस्था हुआ करती थी। एक नगर की तरह ही था, पूरा अच्छे से सेटल था, सारे काम वहाँ पर हुआ करते थे जैसे आज के समय में होते हैं। तो उसको कम समझने की कोशिश मत करिएगा।
तो इसका जो स्थान है वो अपने मूलतः पाकिस्तान और पश्चिमी भारत को मान करके चलते हैं, जहाँ पर हमें इसके अवशेष देखने को मिलते हैं। सिन्धु घाटी सभ्यता उस समय मिस्र की सभ्यता थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता थी, भारत और चीन, ये चार सभ्यताएं जो हैं उस समय देखिए मौजूद थी। और उनमें से इन चारों, ये जो चार सभ्यताएं हैं, उन चारों सभ्यताओं में जो है सबसे बड़ी प्राचीन नगरीय सभ्यता की अगर कहें तो उससे भी ज़्यादा उन्नत थी ये। <clears throat> तो ये उस समय की या उसके आगे पीछे की जो भी अपनी सभ्यताएं थी उनमें सबसे ज़्यादा उन्नत मानी जाती है। यही तो मैं आपको कहने का प्रयास कर रहा हूँ कि एक उन्नत सभ्यता थी और नगरीय सभ्यता थी। टाउन प्लान यहाँ पर हुआ करते थे दोस्तों, जैसे आजकल आप कॉलोनीज वगैरह देखते हैं, वैसे प्रकार की सुविधाएं उस समय भी हुआ करती थी। अब हम थोड़ा सा इसके हिस्टोरिकल एस्पेक्ट को देखें तो सिन्धु घाटी सभ्यता को अगर सबसे पहले किसी ने देखा तो वो किसने देखा था? चार्ल्स मेसर नामक व्यक्ति ने देखा था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इस सभ्यता के बारे में अगर किसी को सबसे पहले ज्ञान हुआ या किसी ने देखा तो वो देखने वाला व्यक्ति कौन था? वो था चार्ल्स मेसन। और इन टीलों को, क्योंकि ये उस समय किस रूप में थे? टीलों के रूप में। जो हमारी सिन्धु घाटी सभ्यता आपको मिली है वो टीलों के रूप में ही मिले हैं। सामान्यतः दो टीले हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, एक पूर्वी टीला और एक पश्चिमी टीला। तो चार्ल्स मेसन कौन था? वो व्यक्ति था जिसने 1826 के अंदर सबसे पहले सिन्धु घाटी सभ्यता को देखा और देखने के बाद में उन टीलों के बारे में कहा कि इन टीलों के बीच में कोई ना कोई रहस्यमय वस्तु जरूर है, कोई ना कोई रहस्य छुपा हुआ यहाँ पर है। फिर उसके बाद में देखिएगा 1826 के बाद में 30 साल बाद में जॉन बर्टन और विलियम बर्टन नामक दो इंजीनियर थे और ये क्या कर रहे थे, अमृतसर से लाहौर रेलवे लाइन का जो कार्य है वो चल रहा था। तो इन्हें ये ईंटें पास में दिखाई दी तो इन ईंटों का प्रयोग इन्होंने लाइन बनाते समय किया था दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले चार्ल्स मेसन की बात आती है, फिर जॉन बर्टन और विलियम बर्टन, इन दोनों ने सिन्धु घाटी सभ्यता की जो ईंटें थी उनका उपयोग रेलवे लाइन बनाते समय किया, जिसके कारण ये थोड़ी सी बाहर आ गई थी दोस्तों। 1875, तो छप्पन के कुछ और वर्ष बाद में, बीस, लगभग 20 वर्ष बाद में कनिंघम जो था उसने इन टीलों का सर्वे किया और कहा इन टीलों के नीचे कोई ना कोई शहर जरूर छिपा हुआ है दोस्तों। तो याद रखिएगा सबसे पहले 1826, फिर 1856, फिर 1875। सबसे पहले चार्ल्स मेसर ने इसको देखा और उसने कुछ कहा, बाद में इसकी ईंटों का उपयोग हुआ और कनिंघम ने इन टीलों का सर्वे किया और कहा कि इन टीलों के नीचे कोई ना कोई शहर जरूर है। फिर हम बात करें 1904 में, तो लॉर्ड कर्जन का एक बहुत बड़ा योगदान अपने मानते हैं कि उन्होंने पुरातात्विक विभाग की स्थापना की। कहाँ पर की है दोस्तों? कोलकाता में। तो 1904 के अंदर लॉर्ड कर्जन ने कोलकाता के अंदर पुरातात्विक विभाग की स्थापना कर दी, जो पुरातात्विक कार्य करता था दोस्तों। तो 1920 में 1920 में इस पुरातात्विक विभाग का निर्देशक सर जॉन मार्शल को बनाया गया। तो दोस्तों क्या कहा हमने कि 1904 में हमारे यहाँ पर पुरातात्विक विभाग की स्थापना हुई। 1920 में इस विभाग का जो निदेशक है वो कौन बना? सर जॉन मार्शल बने थे दोस्तों, और इन्हीं के द्वारा मुख्य कार्य किया गया था। सर जॉन मार्शल ने क्या किया? दयाराम साहनी के नेतृत्व में हड़प्पा के टीलों की खुदाई करवाई। तो इन्होंने ये देखा भी कौन सा ऐसा व्यक्ति है जिसके निर्देशन में खुदाई हो सकती है, तो उन्हें मिले दयाराम साहनी। तो दयाराम साहनी के नेतृत्व में हड़प्पा के टीलों की खुदाई करवाई गई थी दोस्तों। इस विभाग का जो पहला डायरेक्टर बना था, जो पुरातात्विक हमारा विभाग है, उसका पहला डायरेक्टर जनरल ए कनिंघम को बनाया गया था। ये भी कई बार पूछ लेता है। अब देखो हम बात करें सर जॉन मार्शल की, जिन्होंने खुदाई करवाई, तो सर जॉन मार्शल ने ही इस सभ्यता के लिए सबसे पहले सिन्धु घाटी सभ्यता शब्द का प्रयोग किया था। तो यहाँ अगर आपसे पूछा जाए कि सिन्धु घाटी सभ्यता शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया है, तो सर जॉन मार्शल ने किया है, जिन्होंने इस सभ्यता की खुदाई करवाई थी दोस्तों। 1921 में इस सभ्यता का उत्खनन हड़प्पा में किया गया। 1921 के अंदर इसमें उत्खनन हुआ और उत्खनन किस नगर में हुआ? हड़प्पा नगर में हुआ, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं। सबसे पहले हड़प्पा नगर में हुआ था, इसलिए हम इसे हड़प्पा सभ्यता कहते हैं दोस्तों। फिर देखिएगा 1921 में जब ये मिल गए तो 1924 में एक लंदन साप्ताहिक समाचार पत्र है, इसके अंदर इस सभ्यता की विधिवत घोषणा हुई। जैसे हम कहते हैं ना, आज भी आप देखते हो कहीं कुछ मिलता है, कोई नई खोज होती है, तो वो हमें अखबार के माध्यम से ही पता चलती है। तो इसी तरह से लंदन साप्ताहिक समाचार पत्र जो है उसके अंदर इसकी विधिवत घोषणा हुई कि इस प्रकार की सभ्यता हमें यहाँ पर मिली है दोस्तों। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद इस सिन्धु घाटी सभ्यता का उपयुक्त नाम क्या रखा गया? हड़प्पा सभ्यता। इसे सिन्धु घाटी सभ्यता कहते थे पहले, अब हड़प्पा सभ्यता कहा जाने लगा। सिन्धु घाटी सभ्यता सबसे पहले किसने कहा? तो सर जॉन मार्शल के द्वारा कहा गया था दोस्तों। अब देखिएगा सिन्धु घाटी सभ्यता और क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिन्धु घाटी सभ्यता को हम प्रथम नगरीय सभ्यता, ताम्रयुगीन सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। सिंधु सभ्यता का ही नाम है प्रथम नगरीय सभ्यता, ताम्रयुगीन के अंतर्गत आती है, इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी हम कहते हैं दोस्तों।
अगर हम बात करें ऋग्वेद में इसका उल्लेख है क्या? बिल्कुल किया गया है। ऋग्वेद में इसे हरियूपिया कहा गया है। क्या कहा गया है दोस्तों? हरियूपिया कहा गया है इसे ऋग्वेद में। और यह एक नगरीय सभ्यता थी, ग्रामीण नहीं थी। ग्रामीण नहीं थी। जैसा हम तुलनात्मक रूप से देखें तो वैदिक जो सभ्यता थी, ऋग्वैदिक काल जो सभ्यता थी वो ग्रामीण हुआ करती थी, लेकिन ये एक नगरीय सभ्यता थी दोस्तों। यहाँ का नगर नियोजन बहुत ही अच्छा था, जैसा हमने पहले भी बात की थी। दो टीले यहाँ पर देखने को मिलते थे, एक पूर्वी टीला और एक पश्चिमी टीला। एक पश्चिमी टीला और एक कौन सा हुआ करता था? पूर्वी टीला हुआ करता था। दो भाग हुआ करते थे, यानी इस सभ्यता के अंदर आपको दो भाग मिलेंगे, दो भागों में ये बंटी हुई मिलेगी, पश्चिमी टीला और पूर्वी टीला। अगर हम पश्चिमी टीले की बात करें, पश्चिमी टीला इधर वाला, ये पश्चिमी हो गया, तो ये अपेक्षाकृत इससे क्या हुआ करता था? ऊंचा हुआ करता था, एक प्रकार का किलेबंद हुआ करता था, यानी युद्ध वगैरह हो तो इसके अंदर रहते थे ये। तो किलेबंद दुर्ग यहाँ पर हुआ करता था। और यहाँ पर जो समाज के संभ्रांत लोग हैं, बड़े लोग हैं, यानी उस समय के हम कहें आईएएस वगैरह जो थे, कलेक्टर होंगे, उस समय कोई कोषाधिकारी रहा होगा, कोई मंत्री रहे होंगे, वो सारे के सारे इस किलेबंद दुर्ग में रहा करते थे। फिर हम बात करें पूर्वी टीले की, ये कौन सा टीला होता था? पूर्वी टीला। ये अपेक्षाकृत ये ऊंचा होता था और ये थोड़ा उससे नीचा होता था। आम लोग जो है, आम जनता यहाँ पर रहा करती थी दोस्तों। लेकिन लोथल इसका अपवाद है, कैसे है वो अपने आगे भी बात करेंगे, लेकिन इसका अपवाद अगर किसी को माना जाता है दो टीलों के अलावा तो फिर लोथल को ही माना जाता है। अब हम देखें सिंधु सभ्यता का जो विस्तार हुआ, विकास हुआ, उसके तीन चरण अपने मानते हैं। सबसे पहला है हमारा प्रारंभिक हड़प्पाई सभ्यता, ये तैंतीस सौ ईसा पूर्व से छब्बीस सौ ईसा पूर्व तक स्वीकार किया जाता है। दूसरा है परिपक्व हड़प्पा सभ्यता, छब्बीस सौ ईसा पूर्व से उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक। और फिर है उत्तर हड़प्पाई सभ्यता, ये उन्नीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के तेरह सौ ईसा पूर्व तक मानी जाती है। सिंधु सभ्यता के ये तीन चरण हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले हम बात करें प्रारंभिक हड़प्पाई सभ्यता की। सबसे पहले हम बात करें तो प्रारंभिक जो हमारी हड़प्पाई सभ्यता है वो किससे संबंधित है? वो हाकरा चरण से संबंधित है, जिसे घग्गर हाकरा नदी घाटी में भी चिन्हित किया गया है दोस्तों। ये प्रारंभिक हड़प्पाई चरण है जिसमें, जिसे हम हाकरा चरण कहते हैं, जो घग्गर हैं। हड़प्पाई लिपि का पहला उदाहरण हमें तीन हजार ईसा पूर्व का समय का यहाँ पर मिलता है। इस चरण की विशेषताएं थी कि यहाँ पर एक केंद्रीय इकाई हुआ करती थी और इसमें बढ़ते हुए नगरीय गुण थे। इस समय व्यापार विकसित हो चुका था, खेती के भी साक्ष्य मिलते हैं। उस समय मटर, तिल, खजूर, रुई, इनकी खेती हुआ करती थी दोस्तों।
फिर हम बात करें कोट दीजी नामक स्थान पर परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता के चरण को प्रदर्शित करता है, वहाँ पर इसके एग्जाम्पल हमें मिलते हैं। 2600 ईसा पूर्व तक सिंधु घाटी सभ्यता जो थी वो अपनी परिपक्व अवस्था तक पहुँच चुकी थी। दूसरे चरण की एक बात करें, परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता के आने तक प्रारंभिक हड़प्पाई सभ्यता बड़े बड़े नगरीय केंद्रों में परिवर्तित हो चुकी थी, जिससे कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो वर्तमान पाकिस्तान में और लोथल जो कि वर्तमान में राजस्थान के गुजरात में है। तो हम ये कहना चाहते हैं कि पहले चरण के अंदर नगर बनने शुरू हुए, परिपक्व अवस्था के अंदर आकर के ये जो नगर थे वो बड़े बड़े नगरीय केंद्रों में परिवर्तित हो चुके थे। जो हड़प्पाई सभ्यता है वो बड़े बड़े नगरों के अंदर बन चुकी थी, जिसमें प्रमुख नगरों में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल का नाम आता है। तो ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो वैसे तो दोनों ही कहाँ है, पाकिस्तान में है दोस्तों। अगर हम बात करें सिंधु सभ्यता के क्रमिक पतन का आरंभ 1800 ईसा पूर्व से माना जाता है। सामान्यतः 1700 ईसा पूर्व तक आते आते हड़प्पा सभ्यता के कई शहर जो हैं वो समाप्त हो चुके थे। इस टॉपिक को अलग से भी हम समझेंगे, लेकिन प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के बाद की संस्कृतियों में भी इसके तत्व देखे जा सकते हैं। कुछ पुरातात्विक आंकड़ों के अनुसार उत्तर हड़प्पा काल का जो अंतिम समय है वो 1000 ईसा पूर्व से 900 ईसा पूर्व तक माना जाता है। ये अलग अलग है दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार की। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार है वो त्रिभुजाकार में विस्तृत है, एक बात। दूसरा कि इसका विस्तार कहाँ कहाँ है, अफगानिस्तान है, भारत है और पाकिस्तान में तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में। कुछ नई बुक्स में आपको ये बीस हज़ार सॉरी बीस लाख वर्ग किलोमीटर भी देखने को मिल जाएगा नई एन सी आर टीज़ वगैरह में, तो कंफ्यूज नहीं होना, जिस ऑप्शन में आए उस हिसाब से आपको ठीक करके आना है। इस सभ्यता के अगर मूल केंद्र की बात करें तो पंजाब और सिंध प्रांत था, इसलिए हम इसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। एक ध्यान दीजिएगा, ये जो भी सभ्यताएँ हैं वो सारी के सारी किसी न किसी नदी के किनारे ही हुआ करती थी। सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक स्थलों की अगर हम बात करें तो कहाँ पर मिले हैं हमें, गुजरात में देखने को मिलते हैं। इस सभ्यता के बड़े नगर की बात करें घटते क्रम में तो हमारे पास में जो आते हैं सबसे बड़ा मोहनजोदड़ो, फिर उससे छोटा हड़प्पा, फिर गनेड़ी बाल, फिर धोलावीरा और फिर राखीगढ़ी आता है, बड़े से छोटे की ओर। तो सिंधु सभ्यता के विस्तार की बात करें, ये उत्तरी सीमा की बात करें तो मांडा से शुरू होता है और दक्षिण में दैमाबाद महाराष्ट्र पे ख़त्म हो जाता है। सुतकागनेडोर दास्क पश्चिमी सीमा से लेकर के हिंडन नदी पूर्वी सीमा है इसकी, यहाँ से यहाँ तक ये पाया जाता है दोस्तों, उपस्थित है।
यहाँ मानचित्र के द्वारा भी आप इसको देख सकते हैं। तो जैसा कि हमने कहा, ये हमारा मांडा रह गया, ये सुतकागनेडोर रह गया, ये आलमगीरपुर रह गया और यहाँ से एक लगभग आपका वो रह गया दैमाबाद। तो ये एक प्रकार की त्रिभुजाकार आकृति बनती है दोस्तों। इसको थोड़ा सा अपने इस तरह से बना लें तो ये किस तरह की आकृति बनती है, ये एक त्रिभुजाकार आकृति बनती है दोस्तों, जैसा अभी हमने इसकी चर्चा की थी दोस्तों। तो यहाँ पर आप इसके बहुत सारे केंद्र है सिंधु नदी के अंतर्गत, डाबरकोट है, क्वेटा है, नौशेरा है, लेकिन ये मुख्य शहर है जो इस त्रिभुज के आसपास में ही आपको दिखाई देते हैं दोस्तों। इनमें से देखो मांडा की अगर बात करें तो अखनूर ज़िले में, जम्मू कश्मीर की ही बात है, अखनूर ज़िले में चिनाब नदी के दक्षिणी तट पर ये स्थित है। कौन सी नदी के किनारे है मांडा? चिनाब नदी के किनारे है। ये विकसित हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उत्तरी स्थल है। यानी अगर हम हड़प्पा सभ्यता के सबसे उत्तरी बिंदु की बात करें तो वो कौन सा रह गया? मांडा रह गया। इसका उत्खनन जो हुआ था उन्नीस सौ बयासी में जगपति जोशी और मधुबाला के द्वारा करवाया गया। यहाँ से हमें क्या क्या चीज़ें मिलती है? देखो दोस्तों, कभी भी अगर आप इन सभ्यताओं को पढ़ते हैं तो यहाँ हमें याद क्या करना है, एक तो वो कौन से काल की है, उनका कोई उपनाम है, ये वहाँ पर सामग्री हमें कौन कौन सी मिली है, यही प्रश्न आपसे सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। यहाँ से हमें हड़प्पाकालीन मृदभांड और मिट्टी के ठीकरे मिले हैं, मटके वगैरह के जो भी हो सकते हैं वो हमें देखने को मिलते हैं। मृदभांड यानी मिट्टी का बर्तन लेंगे अपने। मांडा में तीन संस्कृतियों के हमें उल्लेख मिलते हैं, प्राक के, सैंधव के और उत्तर सैंधव के। दूसरा स्थान है आलमगीरपुर, ये मेरठ जिले में है। हिंडन नदी, यमुना की सहायक नदी के तट पर ये स्थित है। इस स्थल की खोज उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत सेवक समाज के द्वारा की गई थी और इसका उत्खनन यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा किया गया था। ये सबसे पूर्वी बिंदु है, जैसे अभी हमने देखा था ना, सबसे पश्चिमी सुतकाकनेडोर, पूर्वी कौन सा था? आलमगीरपुर, उत्तर में कौन सा था? मांडा, और दक्षिण में दैमाबाद था। इन सभी के बीच में ये फैला हुआ था। ये यहाँ से सिंधु सभ्यता के उत्तरकालीन अवशेष हमें प्राप्त होते हैं। रोटी बेलने की चौकी, कटोरे के बहुत सारे टुकड़े जो हैं हमें यहाँ से प्राप्त हुए। तो इसका मतलब लकड़ी, बेलन को भी को भी काम में लेते थे, कटोरे को भी रखते थे। तो इस प्रकार से आज की जैसी चीज़ें हैं वही हमें वहाँ भी दिखाई दे रही है। दैमाबाद की बात करें तो महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में है, प्रवरा नदी के बाएं किनारे पर है। गोदावरी की सहायक नदी है ये, तो प्रवरा नदी के बाएं किनारे पर स्थित है दैमाबाद। और यहाँ पर एक मानव शवाधान भी मिलता है, जहाँ एक गर्त में युवा पुरुष का शव देखा गया है। तो ऐसे डायरेक्ट इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं, तो कौन से नदी के किनारे हैं, किसने खोजा, किसने खोदा, क्या मिला, यही चीज़ें होती हैं इसमें जो हमें याद करनी होती हैं। इस उत्तर दक्षिण में लेटाया गया है किसको, ये जो शव है। गर्त में ईंटों की चिनाई करने के बाद उसे मिट्टी और ईंटों से ढक गया है, ढक दिया गया है। कब्र के उत्तर पश्चिम की ओर, उत्तर की ओर एक पत्थर भी मिला है और यहाँ से हमें तांबे का रथ भी प्राप्त होता है दोस्तों। यानी तांबे का रथ मिल गया तो रथ से ये परिचित हुआ करते थे। तांबा तो इनके पास में ही है। इसके बाद में दोस्तों देखिएगा, ये सिंधु सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल माना जाता है। जैसे अभी हमने बात की थी, पूर्व में कौन सा है, मांडा, और सॉरी उत्तर में मांडा है। दक्षिण की अगर बात करें तो कौन सा है, दैमाबाद रह जाता है। फिर हम बात करें सुत कागनेडोर, ये जो है पश्चिमी स्थल है, ये दास्क नदी के किनारे है। आपको इसमें जो याद रखना है वो कौन सी नदी याद रखनी है, दास्क नदी के किनारे पर है। हड़प्पा सभ्यता का सबसे पश्चिमी स्थल यही आता है। इसकी खोज किसने की, तो इसकी खोज की थी 1927 में सर मार्क ऑरेल स्टाइन ने। इसका दुर्ग जो है एक प्राकृतिक चट्टान पर स्थित था। यहाँ से कोई मुहर और उत्कीर्ण वस्तुओं में प्राप्त नहीं होती। ये इसका एक अलग सी बात आ गई, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो दोस्तों उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम वाले चारों नगर हमने देख लिए। अब हम थोड़ी सी बात कर लें नदियों के किनारे बसे हड़प्पाकालीन नगर कौन कौन से, ताकि याद करने में आसानी रहे। हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, मोहनजोदड़ो सिंधु के, लोथल भोगवा नदी के किनारे, कालीबंगा घग्गर के किनारे, रोपड़ सतलज के किनारे, आलमगीरपुर हिंड नदी के किनारे, सुतकागेंडोर दास्क नदी के किनारे, कुणाल सरस्वती के किनारे, बनवाल जो रह गया सरस्वती नदी क्षेत्र में, चौहदड़ो सिंधु नदी में। तो इस प्रकार से ये यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्रमुख नदियाँ हैं और प्रमुख नगर हैं जो कि नदियों के किनारे देखो बसे हुए हैं। इसके बाद में दोस्तों विभिन्न विद्वानों द्वारा सिंधु सभ्यता का जो काल निर्धारित किया गया है, 2000 से 1500 ईसा पूर्व फेयर सर्विस का है, 2300 से 1750 टीपी अग्रवाल, 2300 से 1700 सी जे गेड, 2500 से 1500 बार्टिमर व्हीलर, 2800 से 2500 अर्नेस्ट मैके, 2900 से 1900 डेल्स के द्वारा निर्धारित किया गया है दोस्तों। 3200 से 2750 ईसा पूर्व किसने माना है, जॉन मार्शल ने। 3500 से 2700 ईसा पूर्व किसने माना है, माधव स्वरूप वत्स ने। फिर हम बात करें सिंधु सभ्यता के निर्माता कौन थे, तो सर जॉन मार्शल और राखल दास बनर्जी है जो इसके निर्माता द्रविड़ों को ही मानते हैं कि ये मानते हैं कि द्रविड़ से ही ये बने थे दोस्तों।
फिर हम बात करें डॉक्टर पुसालकर, डॉक्टर रामचंद्र की, तो ये आर्यों से इनकी उत्पत्ति मानते हैं। गार्डन चाइल्ड, बहुत सारे ऐसे कहते हैं सुमेरियन चीज़ें यहाँ पे हमें प्राप्त होती है, तो ऐसे संकेत मिलते हैं कि ये गार्डन चाइल्ड के अनुसार सुमेरियन ही थे। सर्वमान्य है जो भूमध्य या तो भूमध्य सागर से आए हुए हैं या फिर द्रविड़ हैं दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं सिंधु सभ्यता के प्रमुख प्रमुख नगरों के विषय में। वैसे तो बहुत सारे हैं, कोशिश करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनके विषय में चर्चा कर लें। जैसे कि हड़प्पा की बात करें, सबसे पहले हड़प्पा है, तो हड़प्पा का सर्वप्रथम उल्लेख 1826 में चार्ल्स मेसन ने किया था, जिसके विषय में बात की थी अभी। तो ये जो स्थल है वो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के किनारे है। तो सबसे पहली बात जो हमें यहाँ पर याद रखना है, हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे है? तो रावी के किनारे। अब कौन सी रावी? जो मोंटगोमरी यानी कि अभी जिसको साहिवाल कहा जाता है उस एरिया में है। और ये एरिया कौन से डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? तो ये पंजाब डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है दोस्तों। इसका उत्खनन करवाया था 1920-21 में जॉन मार्शल के नेतृत्व में राय बहादुर साहनी के द्वारा। 1926 में माधव स्वरूप वत्स, इसको सही कर लीजिएगा, ये वत्स नहीं है वत्स है। और 1946 में मार्टिमर व्हीलर के द्वारा करवाया गया था दोस्तों। क्षेत्रफल की दृष्टि से सिंधु सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा नगर अगर हम कहें तो किसे माना जाता है? हड़प्पा को माना जाता है। दुर्ग टीला को जो माउंट मार्टिमर व्हीलर है उन्होंने नाम दिया था माउंट एबी। तो क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि माउंट एबी क्या है? तो माउंट एबी क्या है? तो वो दुर्ग टीला है जो हड़प्पा में मिला है और इसे ही माउंट एबी नाम दिया गया है। कब्रिस्तान एच विजातीय संस्कृति के लिए जाना जाता है। कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन सामान्य आवास के दक्षिण में बना हुआ करता था दोस्तों। हड़प्पा से प्राप्त अवशेषों की बात करें तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ से हमें मिश्रित फसल के साक्ष्य मिलते हैं जिसमें चावल और गेहूं के दाने प्राप्त हुए, यानी उनको साथ बोया जाता होगा, काम में लिया जाता होगा। एक हमें यहाँ से स्नानागार मिला है, एक कांसा गलाने का पात्र, यानी जिसके अंदर अपने कांसा गला सकें, तो ऐसा हाई गलनांक वाला एक पात्र हमें मिलता है। एक कब्रिस्तान है आर थर्टी सेवन जिसे अपने कहते हैं। सर्वाधिक अभिलेख युक्त मोहरें अगर कहीं से मिली हैं तो वो हड़प्पा से ही मिली हैं। इसके बाद में देखिएगा दोस्तों, यहाँ से जो हमें प्राप्त होता है पारदर्शी वस्त्र पहने एक गरुड़ और उर्वरता की देवी के चित्र वाली एक मुद्रा हमें यहाँ से प्राप्त होती है। यहाँ से हमें एक शंख का बना हुआ बेल प्राप्त होता है।
और यहाँ से हमें एक मछुआरे का चित्र मिला है। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिली है? हड़प्पा से मिली है। यहाँ से कोई ना कोई प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में दोस्तों हम बात करें मोहनजोदड़ो की, तो मोहनजोदड़ो से हमें क्या-क्या मिला? तो सबसे पहले देखें कि ये जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा दोनों ही पाकिस्तान में हैं। तो पाकिस्तान का प्रांत है सिंध, सिंध प्रांत के लड़काना जिले में सिंधु नदी के दाहिने तट पर आपको मिल जाएगा। अगर आपकी कभी इच्छा हो कि चलिए मोहनजोदड़ो देख के आते हैं, तो फिर आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा दोस्तों पाकिस्तान में। इसकी सर्वप्रथम खोज किसने की थी? तो राखल दास बनर्जी ने 1922 में की थी। यह जो है हड़प्पा सभ्यता का सबसे विशाल नगर माना जाता है। किस आधार पर? क्षेत्रफल के आधार पर। कौन सा नगर सबसे क्षेत्रफल के आधार पर सबसे विशाल माना जाता है? तो वो है अपना मोहनजोदड़ो। सिंधु सभ्यता का एकमात्र ऐसा स्थल जिसका सात बार उत्थान हुआ और सात बार पतन हुआ, अगर ऐसे स्थान के विषय में पूछा जाए तो उसका नाम क्या होगा? मोहनजोदड़ो होगा। मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का एकमात्र ऐसा स्थल है जिसका सात बार उत्थान हुआ और सात बार पतन हुआ था। मोहनजोदड़ो शब्द की बात करें तो ये मोहनजोदड़ो शब्द है जो मोहनजोदड़ो से बना है और इस शब्द का अर्थ होता है मुर्दों का टीला। यहाँ से मुर्दे खूब मिले होंगे तभी ये नाम दे दिया गया। इस मोहनजोदड़ो को सिंधु का बाग भी कहते हैं, माउंट ऑफ डेड भी कहते हैं, मृतकों का पहाड़, और इसे प्रेतों का टीला भी कहते हैं, मृतकों का टीला भी कहते हैं, सिंध का नखलिस्तान भी इसे कहा जाता है दोस्तों। फिर हम बात करें स्टुअर्ट पिगट पीटर ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विशाल साम्राज्य की जुड़वा राजधानी माना। ये कह रहे हैं कि <coughs> इस समय कोई एक विशाल साम्राज्य रहा होगा जिसकी दो जुड़वा राजधानियां हैं, जिसमें से एक हड़प्पा रही होगी और एक मोहनजोदड़ो रही होगी। मोहनजोदड़ो से हमें अन्नागार मिले हैं, ऐसे अन्नागार मिले हैं जो मिस्र में और मेसोपोटामिया की सभ्यता में भी हैं। यानी ये हमें उसके साथ में सिमिलर करने की कोशिश कर रहा है, उसके समान बताने की कोशिश कर रहा है। यहाँ से हमें एक स्नानागार मिला है, ये याद रखिएगा, बहुत बार पूछ लेता है कि स्नानागार हमें कहाँ से प्राप्त होता है। तो याद रखिएगा, नहाते तो मोहन जी थे, मोहन जी नहाएंगे तो फिर नहाएंगे किसमें? स्नानागार में। और स्नानागार के लिए कहा गया है तत्कालीन विश्व का एक आश्चर्यजनक जनक निर्माण। ऐसा किसके लिए कहा गया है? एक स्नानागार के लिए कहा गया है जो कि मोहनजोदड़ो में है। कौशाम्बी ने इसकी तुलना पुष्कर और कमलताल से की है दोस्तों। एक कांस्य की नर्तकी यहाँ से मिली है, पुजारी या फिर योगी बाबा की मूर्ति अपने कह सकते हैं यहाँ से मिली है। चांदी के बर्तन पर तांबे के उपकरण को लपेटे हुए एक सूती कपड़ा, यानी चांदी के एक बर्तन में तांबे के उपकरण को लपेटे हुए उस तरह जैसा वो लग रहा था, चाकू जैसा लग रहा था। तांबे के का कोई उपकरण है जो सूती कपड़े में लपेटा हुआ है, वो चांदी के बर्तन में हमें मिला है दोस्तों। फिर यहाँ से देखिएगा पशुपतिनाथ की मुद्रा मिलती है दोस्तों। किसकी मुद्रा मिली है? पशुपतिनाथ की। और इम्पोर्टेंट इसलिए कि इसकी सबसे ज़्यादा मुद्राएं अगर अपने बात करें तो कहाँ से मिली है? यहीं से मिली है।
यहाँ से हमें सीप का स्केल मिला है, कंकालों से मलेरिया के साक्ष्य मिलते हैं, मोहनजोदड़ो से कब्रिस्तान के साक्ष्य नहीं मिले, ये एक इम्पोर्टेंट बात है, है ना। मोहनजोदड़ो से क्या नहीं मिला? कब्रिस्तान के साक्ष्य हमें प्राप्त नहीं होते, लेकिन सामूहिक नर कंकाल हमें प्राप्त होते हैं, इसलिए अपने इसको मृतकों का टीला या इस तरह के नाम दे सकते हैं। एक मुद्रा पर नाव का चित्र भी हमें प्राप्त होता है। यहाँ से हमें और कुछ मिला है तो पुरोहितों का आवास, महाविद्यालय, स्नानागार, सोलह मकानों का बैरक, कांस्य की नग्न महिला की मूर्ति, दाढ़ी वाले पुजारी बाबा जिसकी चर्चा हमने यहाँ कर ही ली, चमकता हुआ बंदर का चित्र, एक सींग वाले पशुओं वाली मुद्राएं, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ से प्राप्त होती है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। ये मोहनजोदड़ो है उस समय का, आज आप देखोगे तो ऐसा मिलेगा। हम देख लो ईंटें वगैरह कितनी अच्छी क्वालिटी की चीज़ें यहाँ पर हमें दिखाई दे रही हैं। ये जैसा हम पढ़ते हैं कि देखो ग्रिड प्रणाली पे बना हुआ था, तो ये आप जो प्रणाली देख रहे हैं यही ग्रिड प्रणाली है। ये मोहनजोदड़ो का अन्न भंडार है। इसके बाद में अगली स्थल की हम बात करें तो ये है लोथल। तो लोथल कहाँ है? गुजरात में है, याद रखिएगा, गुजरात के अहमदाबाद में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के किनारे स्थित है दोस्तों? भोगवा नदी के किनारे स्थित है। इसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन में एस आर राव के द्वारा की गई थी। यहाँ से जो इम्पोर्टेंट चीज़ मिली है वो जहाज़ों की गोदी या डॉकयार्ड मिला है, गोदीवाड़ा जिसको कहते हैं, जहाँ पर जहाज़ आकर के रुकते हैं, एक तरह का बंदरगाह अपने कह सकते हैं बनाया हुआ। ये विश्व का प्राचीनतम गोदीवाड़ा माना जाता है। इससे सिद्ध होता है कि सिंधु सभ्यता का विदेशों के साथ में व्यापार हुआ करता था। अभी जहाज आते रहे होंगे ना, तभी तो ऐसे परमानेंट देखिए व्यवस्था देखने को मिली, अन्यथा तो फिर क्यों होता। तो सिंधु सभ्यता का विदेशों के साथ में व्यापार हुआ करता था। एस आर राव इसे हड़प्पा को क्या कहते हैं? लघु हड़प्पा कहते हैं। तो एस आर राव जिन्होंने इसकी खोज की थी, ये इसे लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो कहते हैं दोस्तों। यहाँ से हमें धान की भूसी और बाजरे के अवशेष मिले हैं। यहाँ से हमें फारस और ईरान की मुद्रा और मिट्टी की ममी मिली है, जिससे हम अंदाज़ा लगाते हैं कि ईरान से इसके साथ में संपर्क रहा होगा। यहाँ से हमें हाथी दांत का पैमाना और अग्निवेदिकाओं के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं। यहाँ से हमें तीन कब्र मिली है जहाँ पुरुष व महिला को एक साथ दफनाया गया है। यहाँ पर मृदभांड से हमें कोयला सॉरी कौवा और लोमड़ी के चित्र मिले हैं, जो पंचतंत्र की कहानी के पात्र माने जाते हैं। उससे हमें यह अंदाज़ा लगता है कि कहीं ना कहीं ये पंचतंत्र की ही कहानी है। आटा पीसने की चक्की का एकमात्र उदाहरण आपको कहाँ से मिलता है? यहीं से प्राप्त होता है। यहाँ मकानों के दरवाजे अन्य स्थलों के विपरीत मुख्य सड़क की ओर खुलते थे, जहाँ बाकियों के दरवाजे मुख्य सड़क पर नहीं खुलते थे, इसके खुलते थे दोस्तों। तीन युग्मित समाधियों का हमें उदाहरण मिलता है, युग्मित समाधियां जोड़ों में, जिससे यहाँ सती प्रथा का अनुमान भी अपने लगाते हैं।
यहाँ से हमें क्या मिला मूल रूप से देखें, याद करने वाली चीज़ें, वृत्ताकार और चौकोर अग्निवेदिकाएं, चावल और बाजरे पर दो मुंही राक्षसों का अंकन, फारस की मुहर, घोड़े की मणमूर्तियाँ, गोदीवाड़ा, तीन युग्मित समाधि, पूर्ण हाथीदांत और चालाक लोमड़ी का चित्र जो पंचतंत्र का माना जाता है। तो इस प्रकार की चीज़ें हमें यहाँ पर प्राप्त होती हैं। तो ये उस समय का गोदीवाड़ा है, देखो यहाँ से है ना, इस पानी को रोक करके बनाया गया, यहाँ पर जहाज आकर के ठहर जाते थे और गोदामों में माल भर लिया जाता था। ये काल्पनिक चित्र है। फिर हम बात करें सुरकोटड़ा की, तो ये भी गुजरात के कच्छ रण में ही स्थित है। इसकी खोज जगपति जोशी के द्वारा की गई। यहाँ से मैं प्रमुख वस्तुओं की बात करें तो घोड़े की अस्थियाँ हमें मिलती हैं और घोड़े की अस्थियाँ प्राप्त होने वाला ये एकमात्र स्थल अपने कह सकते हैं। यहाँ से कलश समाधान, समाधान की एक नई विधि हमें प्राप्त होती है। तराजू का पलड़ा मिला है। इसके बाद में बात करें धोलावीरा की, इसको सही कर लीजिएगा, धोलावीरा है ये। ये गुजरात के कच्छ जिले की भचाऊ तहसील में मानसर और मानहर नदियों के बीच में स्थित है। कौन सी नदियों के किनारे हैं? मानहर नदियों के बीच में। इसकी खोज उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में जगवती जोशी ने की और इसका व्यापक उत्खनन जो है वो रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में करवाया गया था। धोलावीरा का जो शाब्दिक अर्थ है वो होता है सफ़ेद कुआं। ये सिंधु सभ्यता का सबसे विशाल नगर माना जाता है। यहाँ से हमें विशाल स्टेडियम के प्रमाण मिले हैं, तालाब के प्रमाण मिले हैं, श्वेत पाषाण के स्तंभ भी हमें यहाँ से देखने को मिलते हैं। इस नगर के तीन भाग मिले हैं, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, पश्चिमी, पूर्वी और एक मध्य भाग भी हमें प्राप्त होता है। फिर हम बात करें बनवाली की, तो हरियाणा के हिसार जिले में सरस्वती या घग्गर के किनारे है ये। इसके खोज और उत्खनन रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा हुआ। यहाँ से हमें क्या क्या मिलता है? सर्वोत्तम किस्म का जौ मिलता है, मिट्टी के हल के प्रमाण मिलते हैं, समृद्धशाली व्यक्तियों के मकान के प्रमाण मिलते हैं, तांबे के बाणाग्र, मातृ देवी की लघु मिट्टी की मूर्तियां मिलती हैं, सोने की परत चढ़े हुए मन के भी हमें यहाँ से प्राप्त होते हैं दोस्तों। अब यहाँ जो इम्पोर्टेंट है, जल निकासी प्रणाली का अभाव यहाँ से पाया जाता है। सिंधु सभ्यता के कुछ अन्य स्थलों की बात करें, थोड़ा थोड़ा इनको भी देख लेते हैं। रोपड़ आधुनिक नगर इसका रूप न, आधुनिक नाम इसका रूपनगर है। यह सतलज नदी के किनारे है। इसकी खोज 1950 में बीबी लाल ने और खुदाई उन्नीस सौ पचपन छप्पन में यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा की गई थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अगर पहला उत्खनन करने वाला स्थान पूछे तो यही है, ये याद रखिएगा, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है।
मनुष्य के शव के साथ कुत्ते के शव को दफनाने के प्रमाण यहाँ से प्राप्त होते हैं। अब देखिए रंगपुर, रंगपुर कहाँ है? गुजरात के अहमदाबाद जिले के रंगपुर गांव में है, भादरा नदी के किनारे। इसकी खोज उन्नीस सौ इकतीस चौंतीस में माधव स्वरूप वत्स के द्वारा की गई थी। रंगपुर और प्रभास पत्तन सोमनाथ को कहते हैं, को सिंधु सभ्यता के औरस पुत्र कहा गया है, इतना ज़्यादा महत्व दिया गया है इसको। ईंट का दुर्ग, चावल की भूसी, कोई मुद्रा, कोई मातृदेवी की मूर्ति यहाँ से प्राप्त नहीं हुई। ईंट का दुर्ग और चावल की भूसी तो मिलती है, लेकिन कोई मुद्रा और कोई मातृदेवी की मूर्ति यहाँ से प्राप्त नहीं होती है। सुत कागेंडोर पाकिस्तान के बलूचिस्तान में जास्क नदी के किनारे है। इसकी खोज आर एल स्टाइन ने की थी। उन्नीस सौ बासठ में इसका उत्खनन हुआ। यहाँ से हमें ताम्र निर्मित बाणाग्र ब्लेड के टुकड़े और मिट्टी की चूड़ियाँ प्राप्त होती हैं। कोट दीजी की बात करें तो ये जो स्थान है वो पाकिस्तान सिंध प्रांत में खैरपुर जिले में है। इसकी खोज 1935 में घुरिये और उत्खनन जो है वो फजल अहमद खान ने किया था। पाषाण युगीन सभ्यता का अंत और हड़प्पा सभ्यता का विकास ही इसी से माना जाता है। ईंट का दुर्ग, चावल की भूसी, ये काट देना भाई लाइन, ये पीछे वाली आ गई है। चहुंदड़ो ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में सरकंड के समीप है, सिंधु नदी के किनारे है। इसकी खोज एन जी मजूमदार अर्नेस्ट ने की थी। यहाँ से हमें मनके मिलते हैं, हाथी दांत के खिलौने, गुड़िया बनाने का कारखाना, ऐसा कह सकते हैं हम कि एक प्रकार से औद्योगिक जो नगरी है वो हुआ करती थी। यहाँ से हमें प्राक हड़प्पा सभ्यता और उत्तर हड़प्पा सभ्यता जिसे झुकर संस्कृति कहते हैं उसके भी उल्लेख मिलते हैं दोस्तों। झुकर और झांकर संस्कृति कहते हैं, इसके उल्लेख भी हमें मिलते हैं। यहाँ से लिपस्टिक और श्रृंगार पेटिका जो होती है उनके प्रमाण हमें मिलते हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं ये श्रृंगार और सौंदर्य के प्रेमी हुआ करते थे दोस्तों। ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान भी, ये ईंटें बन रही होंगी तब उसके ऊपर छप गए। दुर्ग के अवशेष नहीं मिले हैं, यहाँ से हमें दुर्ग नहीं मिलता। यहाँ से वक्राकार ईंटें मिलती हैं, टेढ़ी मेढ़ी ईंटें। वक्राकार का मतलब किस प्रकार की ईंटें हो गई, जैसे इस प्रकार की ईंटें हमें प्राप्त होती हैं, टेढ़ी मेढ़ी। अब कालीबंगा की बात कर लेते हैं। वैसे तो कालीबंगा राजस्थान में भी हमें पढ़ना है। हनुमानगढ़ राजस्थान में घग्गर के किनारे है। इसकी खोज अमलानंद घोष ने की थी। इसका अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। यहाँ से हमें सिंधु सभ्यता के अवशेष मिलते हैं। स्वतंत्रता के बाद खोजा गया पहला ऐसा स्थल है।
याद रखिएगा, स्वतंत्रता के बाद खोजा गया पहला स्थल तो ये है, लेकिन उत्खनन जो हुआ था वो रोपड़ का हुआ था दोस्तों। ये दोनों अलग अलग फैक्ट हैं, इनको याद रखिएगा। जुते हुए खेत के प्रमाण हमें यहाँ से मिलते हैं। सात अग्निकुंड के प्रमाण और वेदिकाओं के प्रमाण हमें यहाँ से प्राप्त होते हैं। यहाँ से हमें अलंकृत फर्श है, कुएं के प्रमाण है, ईंटों के चबूतरे हैं, बच्चे की तीन छेद वाली खोपड़ी यानी शल्य चिकित्सा का प्रमाण हम इसको मानते हैं। विश्व के सर्वप्रथम लकड़ी के नाले के प्रमाण हैं, मातृ देवी से अंकित किए हुए सिक्के यानी मातृ सत्तात्मक व्यवस्था के प्रमाण यहाँ पर हमें प्राप्त होते हैं। डॉक्टर दशरथ शर्मा इसे सिन्धु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कि सिंधु सभ्यता की तीसरी राजधानी किसे कहा जाता है, तो सिंधु सभ्यता को कहा जाता है। इसे दीनहीन बस्ती भी कहा गया है। सिंधु सभ्यता की सामाजिक व्यवस्था, ये जो कुछ पहले शहर वगैरह थे, प्रमुख नगर थे, वो अच्छे से हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके जो हिस्टोरिकल एस्पेक्ट थे उनको हमने देख लिया है। जो प्रश्न बनते हैं इसकी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी वहाँ से पूछे जाते हैं, उनको भी देख लेते हैं। हड़प्पा का समाज जो था वो संभवतः मातृ सत्तात्मक था, यानी मातृ ही सत्ता में हुआ करती थी, मातृ से ही होते थे सारे काम, नाम वगैरह जो भी अधिकार हैं वो माता के पास हुआ करते थे। जादू टोने और पुनर्जन्म में ये विश्वास किया करते थे। हालांकि ये लोग शांति प्रिय थे और सर्वाहारी थे, सब कुछ खाते थे। उस समय का जो समाज है वो कई वर्गों में बटा हुआ था, जिसमें पुरोहित है, व्यापारी है, अधिकारी है, श्रमिक है, इन वर्गों में बंटा हुआ था। लोग सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहनते थे। आभूषणों का प्रयोग पुरुष व महिला दोनों करते थे। मनोरंजन हेतु पासे का खेल, चौपड़ वाला जो नहीं हुआ करता उस तरह का खेल होता था। नृत्य हुआ करता था, पशुओं की लड़ाई, इस तरह के कार्य हुआ करते थे। सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी? तो सिंधु सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक है, जिसे अभी तक पढ़ा नहीं गया है। फिर हम बात करें आर्थिक जीवन की, पैसा कहाँ से आता था? तो एग्रीकल्चर की बात करें तो गेहूं और जौ यहाँ की मुख्य फसल हुआ करती थी और हमें चावल की खेती के प्रमाण भी यहाँ से मिलते हैं। इनके अलावा यहाँ पर देखिए सरसों, तिल, चना, मटर, इन सब की खेती के प्रमाण मिलते हैं। विश्व में कपास की सबसे पहले खेती की बात करें तो सिंधु सभ्यता के लोगों ने ही प्रारंभ किया था और यूनानियों ने इसे ही, कपास को ही क्या कहा था, सिंडन कहा था। पशुपालन में भेड़, बकरी, ऊंट आदि की अस्थियां हमें मिलती हैं, यानी इन सभी से ये परिचित थे। ऊंट के प्रमाण केवल और केवल हमें गंगा सॉरी कालीबंगा में देखने को मिलते हैं। पशुओं में सर्वाधिक अंकन अगर किसी पशु का हुआ है तो एक सींग वाले गेंडे का हुआ है, जिसे ये पवित्र मानते थे। सर्वाधिक पवित्र पशु की अगर बात करें, सबसे पवित्र पशु कौन सा है, तो कुबड़ वाला बैल हुआ करता था इनका।
सिंधु सभ्यता के लोग घोड़े से परिचित नहीं थे। इससे क्वेश्चन आ जाते हैं, निम्न में से किससे परिचित थे या नहीं थे। फिर हम देखिए यहाँ समय व्यापार और वाणिज्य कैसा चलता था। तो सिंधु सभ्यता मुख्यतः व्यापारिक सभ्यता थी। इसकी समृद्धि भी जो थी वो व्यापार के कारण ही थी, बिजनेस चलता था लोगों का। वस्तु विनिमय हुआ करता था, वस्तु यानी एक वस्तु देकर के दूसरी वस्तु ले लेते थे। धातु के सिक्कों का प्रयोग नहीं किया जाता था उस समय। आयात की बहुमूल्य धातु है जैसे कि सोना। सोना दक्षिणी भारत और अफगानिस्तान से आता था, तांबा राजस्थान और बलूचिस्तान से, टिन अफगानिस्तान और बिहार से आती थी, फिरोजा ईरान से, लाजवर्त अफगानिस्तान से, भूमि सौराष्ट्र से मंगवाए जाते थे। निर्यात की जाने वाली वस्तुओं में गेहूं, जौ, मटर, तिलहन जैसे कृषि उत्पाद हुआ करते थे। यानी यहाँ से हम भेजते क्या थे? गेहूं, जौ, मटर, तिलहन यही भेजते थे हम। इनके अलावा जैसे कृषि के उत्पाद है, कपास की वस्तुएं हैं, मिट्टी के बर्तन, हाथी दांत की चीज़ें, ये सारे निर्यात किए जाते थे। सिंधु सभ्यता और सुमेरियन सभ्यता की बात करें तो इन दोनों के बीच में व्यापारिक संबंध हुआ करता था। ऐसे कुछ एक प्रमाण हमें यहाँ से मिलते हैं। फिर हम बात करें मेसोपोटामिया में कई सिंधु मोहरों की प्राप्ति हुई है, लेकिन हड़प्पा वासियों द्वारा सुमेरियों की नकल पर श्रृंगार प्रसाधन के सामग्रियों के प्रयोग से हमें इस बात का पता चलता है कि दोनों का आपस में आना जाना था। देखिए कि क्या कहा, मेसोपोटामिया में हमारे जैसे हमारे यहाँ पर वहाँ वहाँ की मोहरें मिली हैं, वैसे वहाँ भी हमारे यहाँ की मोहरें मिलती हैं। और कुछ चीज़ों में सुमेरियन के द्वारा इन, इनकी नकल भी दिखाई गई है, जिससे मानते हैं कि इनका दोनों में आपस में कोई ना कोई आना जाना रहा हुआ करता था। धार्मिक जीवन की बात करें, यानी धर्म कैसे होते थे उस समय, तो पुरातत्व पुरास्थलों से मिले अवशेषों के आधार पर हमें लगता है कि देवियों की पूजा ज़्यादा होती थी, देवताओं में तो आदिशिव ही हुआ करते थे। प्रकृति में नाग है, पीपल है, कबूतर है, बतख है, स्वास्तिक है, इनकी और जल की पूजा हुआ करते थे। चौदह मूर्तियों के प्रमाण मिलते हैं टोटल, बारह मोहनजोदड़ो से और दो हड़प्पा से। मंदिरों के प्रमाण हमें सिंधु सभ्यता से नहीं मिले हैं। हड़प्पा से मिले एक चित्र में महिला के गर्भ से एक बोदा निकलता हुआ दिखाया गया है और ये मान लिया गया है ये उर्वरकता की देवी है, प्रजनन की देवी है। तो ये चित्र भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहले इसकी बात कर चुके हैं अपने। हड़प्पा सभ्यता का पवित्र वृक्ष की बात करें तो पीपल, अगर यहाँ याद रखिएगा, पवित्र वृक्ष की बात करें तो पीपल है, पक्षी की बात करें तो बतख है और पशु एक सिंगी बैल है। दोस्तों हड़प्पा से हमें स्वास्तिक का चिन्ह मिलता है। कौन सा? स्वास्तिक का चिन्ह और मिट्टी से निर्मित तावीज भी मिले हैं।
जो उनके अंधविश्वास की तरह एक तरह से इशारा करते हैं। नगर नियोजन की बात करें तो इसका सिंधु सभ्यता का तो नगर नियोजन ही विशेषता थी जिसके लिए ये जाना जाता है, और इसकी जल निकासी है। नगरों का प्रारूप यानी नगर कैसे बने हुए करते थे, आयताकार हुआ करते थे, सड़कें जो हैं वो समकोण पर काटती थी। आपस में इस तरह से एक शतरंज का बोर्ड आपने देखा होगा, कुछ कुछ वैसा ही दिखाई देता था। नगर की प्रमुख सड़क को प्रथम सड़क भी कहा जाता था, जो इसकी मेन रोड हुआ करती थी। नगरों में प्रवेश के लिए पूर्वी सड़क से जो है अनुमति थी और यहाँ से प्रथम सड़क मिल जाया करती थी। इसे ऑक्सफोर्ड सर्कस के नाम से भी जाना गया है। तो ध्यान दीजिएगा क्या काम ने नगर नियोजन में यहाँ पर जो है एक तो सड़कें हैं जिसे प्रथम सड़क कहते थे, समकोण पे काटती थी, इस कारण ये एक चेस बोर्ड की तरह हमें दिखाई देता था। मोहनजोदड़ो में नालियों को ढकने के लिए जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। ये खनिज के सारे उपयोग हैं एक तरह से। सिंधु सभ्यता की लिपि की बात करें तो इसकी लिपि को ब्रूस्टोफेदन लिपि या फिर गोमूत्री लिपि के नाम से जानते हैं। ब्रूस्टोफेदन लिपि दोनों ओर से लिखे जाने वाली लिखी जाने वाली लिपि है, यानी दोनों साइड से दाएं बाएं साइड से लिख सकते हैं। ये दाएं से बाएं और बाएं से दाएं लिखी जाती है, यानी दोनों तरफ से लिखी जा सकती है। लेकिन अगर आप कहें इसको पढ़ा किसने, तो इसको अभी तक किसी ने नहीं पढ़ा है। तो यहाँ जो प्रश्न आ जाता है आपका कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, सिन्धु घाटी सभ्यता की लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, यही सत्य है और इसीलिए हम इसे आधे ऐतिहासिक काल में रखते हैं। अब हम बात करें सिंधु सभ्यता का पतन कैसे हुआ, तो सिंधु सभ्यता का पतन किसी प्राकृतिक आपदा से या असाध्य रोग से हुआ होगा। जैसे हमारे यहाँ पर कोविड आया तो उसी प्रकार से उस वहाँ भी कोई ऐसी आ गई होगी, कोई ऐसी चीज़ आ गई होगी, कोई ऐसा रोग आ गया होगा जिसके कारण से ये सभ्यता पूरी तरह से समाप्त हो गई। तो सिंधु सभ्यता के पतन का जो मुख्य कारण है वो परिस्थिति के असंतुलन को भी माना जाता है। फेयरचाइल्ड ने बताया कि जनसंख्या वृद्धि, कृषि में नई तकनीकों का उपयोग न करना, वनों के विनाश के कारण अधिवेश अधिशेष में कमी आई, जिससे ये व्यापार पर विपरीत प्रभाव पड़ा और धीरे धीरे इसका पतन हो गया। फिर सर्विस क्या कहते हैं, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ी तो नई तकनीकों का उपयोग भी नहीं हुआ, वनों का विनाश कर दिया, इससे अधिशेष होना बंद हो गया और इसी कारण से व्यापार पर बुरा प्रभाव पड़ा था, इसी कारण इसका पतन हुआ था दोस्तों। तो दोस्तों इतना ही था ये टॉपिक। वीडियो सच में अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। कोई दिक्कत हो, कुछ पूछना हो तो आप कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट हमारे लिए ऑक्सीजन का काम करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना पहली बार आए हो तो, और बेल आइकन दबा लेना ताकि क्लास आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और नई जानकारी के साथ, कुछ और नई तथ्यों के साथ, अगले टॉपिक के साथ। तब तक यूं ही बने रहे हमारे साथ। Thank you very much.